ओके स्टूडेंट्स, वंस अगेन, अभी टॉपिक क्या है आपका, पावर सेट हो गया, ठीक है। थोड़ा देर पहले हम लोगों ने सीखा था सबसेट्स के ऊपर, तो पावर सेट भी सेम है, सिर्फ एक जगह पे ये डिफरेंस हो जाता है। तो आप लोग देख सकते हो पावर सेट्स में क्या बोला गया है, द फैमिली और set of all the subsets of a given set A is called the power set of A and is denoted by P of A. मतलब अगर एक सेट मैंने पकड़ता हूँ ए, उसका जितना भी सबसेट्स होगा उस सबसेट्स का कलेक्शन को हम लोग क्या बोलेंगे, पावर सेट बोलेंगे। क्लियर? अगर हम लोग एक सेट पकड़ते हैं, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, अगर मैं एक सेट पकड़ता हूँ ए, उसका जो सबसेट्स होंगे उन सबसेट्स का फिर से सेट अगर हम लोग लेते हैं, कलेक्शन लेते हैं, बा फैमिली लेते हैं, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, पावर सेट बोलेंगे। क्लियर? ठीक है, कलेक्शन ऑफ दिस। तो अभी देखो ए इक्वल्स टू वन, अभी थोड़ा देर पहले हम लोगों ने सीखा था, तो सबसेट्स होने से क्या होता है, सबसेट्स होने से क्या होता है, फाइव होगा और वन होगा। लेकिन इसमें हम लोगों ने फिर से एक्स्ट्रा देखो ब्रैकेट दे दिया, बिकॉज द कलेक्शन बोला गया द फैमिली और set of all the subsets, तो वापस से आपको ये सिंबल देना है। अगर आपको क्वेश्चन में पूछा जा रहा है राइट डाउन द सबसेट्स, तो आपको सिर्फ लिखना है फाइव कॉमा वन ये, लेकिन सेट वन। लेकिन आपको अगर पूछा जा रहा है पावर सेट, तो आपको फाइव कॉमा सेट वन तो लिखना ही है, साथ में ये ब्रैकेट भी देना है। अगर आपका ब्रैकेट छूट गया then there will be marks deduction, right. फिर से और एक एग्जांपल ले रहा हूँ, ए इक्वल्स टू वन टू ले रहा हूँ, अभी दो एलिमेंट है, तो इसका सबसेट्स क्या क्या होंगे, five one bracket two and bracket one two, right. उसका फिर से हम लोग को ब्रैकेट लेना है, बिकॉज हम लोग को क्या पूछा गया है, पावर सेट। अगर सिर्फ सबसेट्स बोलता तो ये जरूरी नहीं था, तब अगर आप ये ब्रैकेट दे देते हो then again the meaning will change, आपका मार्क्स डिडक्शन हो जाएगा, ठीक है। Fine, I hope the concept is clear. Okay, now next topic is universal set. तो यूनिवर्सल सेट का मतलब क्या है, यूनिवर्सल सेट का मतलब क्या है, if all the sets under discussion are subset of a particular set then that particular set is called universal set. ठीक है, अगर हम लोग कोई डिस्कशन में हर एक सेट को एक पार्टिकुलर सेट का सबसेट हो रहा है, देन दैट पार्टिकुलर सेट को हम लोग क्या बोलेंगे, यूनिवर्सल सेट बोलेंगे। ठीक है, जैसे पकड़ लो मैंने एक सेट ए लिया है, ए पे क्या है वन टू है, बी पे क्या लिया है टू थ्री लिया है, सी पे क्या लिया है वन फोर लिया है, डी पे क्या लिया है वन टू थ्री फोर लिया है। ठीक है, अभी ए का एलिमेंट देखो वन टू है, तो ए, ए का जो दो एलिमेंट है वन टू वन टू यहाँ पे है, बी का एलिमेंट है टू थ्री यहाँ पे है टू थ्री, सी का एलिमेंट क्या है वन फोर वन फोर यहाँ पे भी है, तो ए का A is a subset of D, B is also a subset of D. C का एलिमेंट भी यहाँ पे है तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, C is also subset of D. तो इसमें डी देखो, डी ये तीनों जो सेट है, तीनों सेट आपस में क्या हो रहा है, डी का सबसेट हो रहा है, राइट। तो इसमें हम लोगों ने डेफिनेशन में क्या बोला था, if all the sets under discussion are subset of a particular set, ये पर्टिकुलर सेट का सबसेट्स हो रहा है, then that particular set is called universal set. तो इसमें हम लोग डी को क्या बोलेंगे, डी को हम लोग बोलेंगे यूनिवर्सल सेट, राइट। तो here D is the universal set. Note में मैं क्या लिख रहा हूँ, नोट पे लिख दे रहा हूँ, in general universal set is represented by U. तो यूनिवर्सल सेट को हम लोग किससे डिनोट करते हैं, कैपिटल you से डिनोट करते हैं। Is it clear? I hope it is clear to you. Thank you.